हाई गाईज वैलकम अगे इन मोसिना क्लासेज तो फाइव मिनट फाइव एम सीक्व सरीस का नेश्ट पार्ट लेके मैं तुबारा हाजिर हो गया हूँ आपके सामने तो हम शुरू करते हैं अपने इस पार्ट को तो पहला कोशन जो आपको दिख रहा है वो दिख रहा है क्वाल्टी टीचर एजूकेशन से हैं तो जब क्वाल्टीच तीचर एजुकेशन की बात होती है इंडिया के अंदर तो हमाई सामने सिर्फ एक ही नाम आना चाहिए वह है आपका National Council for Teacher Education NCTE यही आपका answer भी हो जाएगा कभी-कभी इसका full form भी पूछ लेते हैं that's why आपका question और prepare हो गया यहाँ पे mention किया हुआ है full form National Council for Teachers Education in short NCTE और इसके अलबा मैंने यहाँ पे NCLT के full form को भी आपके सामने दे दिया है और AIU का full form भी आपके सामने है और UGC का सबको पता युनिवर्सिटी ग्रांट कमिशन होता है यह आपका पहला question है जो लिया गया है higher education से और paper है आपका December 2018 यहाँ मैंने year भी mention कर दिया है आपको इससे help मिलेगी हम चलते हैं अपने अगले question के उपर अगला question आपका बोलना है pilot study तो पहले समझ लेते हैं कि यह pilot study होता क्या है ठीक है जब भी हम कोई project करते है ठीक है तो ऐसा नहीं है वो project हम एक साथ पूरे इंडिया में launch कर देते है सबसे पहला जो उसका part होता है उसको कुछ शेहरों में launch करते है एक example लेते हैं चीज़ें और क्लिया हो जाएंगे जैसे कि सुच इंडिया इंडियन government ने launch किया तो वो शुरू कहां से किया था गुरू ग्राम से ठीक है यानि कुछ शेहरों से 4-5-6 शेहरों को select किया और पहले वहां launch कर लिया ठीक है इसी को देखते हुए पहले हम देखते हैं वो प्रेटिकल है या नहीं इसलिए हम उसको सेलेक्टेड एरिया कुछ सेलेक्टेड शेहरों में launch करते हैं और या वहां success हो जाता है तो उसके बाद उसको पेंड इंडिया पर हम launch कर देते हैं तो यह आपका हो जाएगा feasibility study यानि हम देखते हैं basically कि वह आपका पॉसिबल है कि नीक पॉसिबल है ओल इंडिया पर launch करने के लिए ठीक है और बाकि आपकी तीनों रिसल्ट्स हम जल्दे लिए बता देते हैं क्या क्या है descriptive research जो होती है वहाँ पर हम what का answer खोशते हैं जैसे इसका example survey वगरे इसमें होता है आपका explanatory में हम why का खोशते है answer और correlation हम देखते हैं कि दो जो आपके variables हैं उनके बीच में जो सम्मन्द है वो positive है negative है या कोई सम्मन्द नहीं है तो यह आपके चारो option की explanation हो गई आगे बढ़ते हैं और यह भी question लिया गया है जून 2019 से जो एक्जाम एंटी ने अभी लाश्ट वाला लिया तो वहां से यह question उठाया गया है और यह यूनिट है research का आगे बढ़ते है लाइफ cricket match is a example ठीक है लाइफ cricket match की की बात हो रही यानि की live feeding की बात हो रही हो क्या तो यह question तो basically बनाया गया है बट इसकी जो idea और concept है वह भी June 2019 से लिया कि है ठीक है ऐसी यह question जून में आया हुआ था कि पेपर के अंदर तो यहां पे जो आपको option देख रहा है जो ज्यादा confusing होगा वो A और B में हों गया आप synchronous media यानि जब live feeding होती है तो उसे हम synchronous media कहते हैं जैसे आप हमारा यह YouTube वीडियो देख रहे हैं तो यह कैसा example A synchronous media का है क्यों क्योंकि यह record पहले हो चुका है और दीप बाद में रहा है आपको ठीक है इसकी recording अभी चल लिए लेकिन जब आपको यह दिखेगा तो already यह record हो चुका है और time shifting क्या होती है basically जब हम किसी चीज को record कर लेकर जैसे कि माली जब for example कोई serial आ रहा है आपका साले 8 बजे लेकिन आप बीजी हो तो आप उसको record कर लेते हो DVD या फिर pen drive के अंदर और उसको बाद में देखते हो तो उसको हम time shifting कह देंगे को वेल जैंस इसके नाम में ही को लगा हुआ है इसका मतलब क्या होता है जब combination of different technologies आपके सामने हो जाएंगे तो एक question number 3 का answer एह हो जाएगा आपका आगे बढ़ते हैं हम लोग affirmative or negative यह logical listening का question है basically affirmative or negative is the classification of position on the basis तो इनकी classification पूछी जा रही है affirmative क्या है positive और negative तो यह quantity नहीं बता रहे है यह क्या बता रहे है यह basically बता रहे है quality ठीक है quantity कौन बताएगा जहां पर all और some के बारे पूछ रहेगा तो वह आपको क्या बताएगा quantity की all है या some part है उसका और validity और truth का है कोई मतलब तो ही नहीं है आगे चलते है question number 5 पर अच्छा है यह question आपका जें 2017 से लिया गया है ठीक है और पूछा जा रहा है which of the following is not a waterborne disease इन में से कौन सी waterborne disease नहीं है नौट में बड़ा ध्यान रखना एक्जाम में क्योंकि इस्ट्वेंट बहुत confused रहते हैं नौट के उपर ठीक है एक एक करके साइड इसको देख लेते हैं तो पहली disease आपके सामने टाइफाइड दी है टाइफाइड जो होता है waterborne disease है यानि प अला जो होता है polluted water पीने से यह होता है हम सबको पता है तो यह भी कटिया डेंगू जो होता है गंदय पानी में मच्छर जो पैदा होते उनकी वजह onthous değer कहते है ठीक है, female and nieu's उनकी वज़ा से हमें डेंगू होता है ठीक है लेकिन डेंगू finally होता कैसे है होता है मच्छर काटने से तो यह आपका answer D हो जाएगा इसका D is the right answer ABC गलत है तो गाइस इस तरह हम different questions ला रहे हैं 5 minute के अंदर 5 MCQ with explanation ठीक है इससे आपकी preparation हो रही है डेली आपको मिलता है सुबस साथ से आठ के बीच में तो गाइस मैं expect करूँगा कि आपको यह वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को like करिए comment करिए वीडियो को share किए अपने friends के साथ और चैनल subscribe नहीं है तो चैनल subscribe कर लिजेए बाई टिक किया